हेलो फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग ecg है। थोड़ा दिमाग पे जोर लगाइए, क्या आप इसको इंटरप्रेट कर सकते हैं, क्या क्या इंपॉर्टेंट फाइंडिंग है इस ecg में, सारा बताऊंगा मैं इस वीडियो में। बस अंत तक इस वीडियो को देखिए, कोई पॉइंट मिस मत कीजिएगा। तो सबसे पहले हम पी वेव ढूंढते हैं। पी वेव, पी वेव आपको दिख रहा है क्या? तो आप देख सकते हैं ये कुछ पी वेव है, बहुत छोटा पी वेव है, स्मॉल पी वेव, लेकिन है पी वेव इसमें। तो पी वेव के बाद क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स है, तो ये एक साइनस रिदम है और इसका आर आर इंटरवल भी कांस्टेंट है, तो इसका रिदम भी ठीक है। अब जो इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइंडिंग है वो आप देख सकते हैं lead V one, V two, V three, V four, V five, V six में। तो आप देखिए V one, V two, V three, V four में क्या दिख रहा है आपको? पी वेव के बाद जो फर्स्ट नेगेटिव डिफ्लेक्शन आता है उसको हम बोलते हैं क्यू वेव। तो we one से we four में बहुत ही अच्छा क्यू वेव बना है। इसमें आपको आर वेव नहीं दिखेगा, यानी अपवर्ड डिफ्लेक्शन नहीं है, इसलिए आर वेव नहीं है इसमें। We one से we four में क्यू एस वेव है और इसके बाद Q S wave, V one से we four में क्यू एस वेव के बाद टी वेव इन्वर्जन है। We one में तो खैर टी वेव इन्वर्जन कॉमन होता है। We to lead में आप देखिएगा बाईफेजिक टी वेव है, यानी पहले टी वेव थोड़ा सा ऊपर आया फिर थोड़ा नीचे आया। और V three, V four, V five, V six में टी वेव इन्वर्जन है। इसके अलावा आप देख सकते हैं lead three, lead A V F में, इसमें भी सेम क्यू एस वेव है। चूँकि इसमें क्यू वेव बना हुआ है तो ये क्या इंडिकेट करता है? प्रीवियस Old Myocardial Infarction, यानी ये ओल्ड एम आई को इंडिकेट करता है। और चूँकि we to में बाईफेजिक टी वेव है, ये बैलेंस पैटर्न को डिनोट कर सकता है। तो इस ecg का फाइनल इंटरप्रिटेशन होगा एन एस आर यानी normal sinus rhythm, Q S wave in V one, V two, V three, V four and lead three and A V F, biphasic T wave in V two and T wave inversion in V three, V four, V five and V six. तो डायग्नोसिस बनाने के लिए this patient needs two D echo और इस पेशेंट को कोरोनरी एंजियोग्राफी भी करवाना चाहिए, तो उसके बाद ही पता चलेगा कि हार्ट में कितना ब्लॉकेज है या नहीं है। तो ऐसे ही कुछ हेल्थ रिलेटेड वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए।